किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है। किसान भाई ये पता कर रहे हैं कि कौन सी गन्ने की किस्म सबसे अच्छा उत्पादन दो सौ अड़तीस के बाद दे सकती है। अभी हमारी कई किसानों से बात हुई और उनके प्लाट मैंने इस प्रकार के देखे हैं। इन्होंने कोसा तेरह दो सौ पैंतीस जो गन्ने की किस्म है, इसको लगा रखा है और इसकी उपज वो तीन साल से लगा रहे हैं, दो सौ अड़तीस के बिल्कुल बराबर आ रही है। लागत किसान भाइयों की इस वैरायटी में कम है। Early shoot borer, top borer, poka bowing, red rot, mealybug जैसी समस्याएँ जो दो सौ अड़तीस में आ गई हैं, वह इस वैरायटी में नहीं है। सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि जो स्प्रे आप करते थे छः सात स्प्रे, वो नहीं करना पड़ रहा है। यहाँ पर आप देखें कितना अच्छी ग्रोथ है। लंबाई देखें तो दस फीट ग्यारह फीट तक हो गई है। गन्ने की मोटाई अच्छी है और उपज इस प्लाट की निश्चित तौर से बेहतर आएगी। बहुत से किसान भाई ढूंढ रहे हैं कौन सी गन्ने की वैरायटी लगा दें और इस सर्च में वह नई नई किस्मों को अपने खेत पर लगाते हैं, जैसे सी ओ एल के सोलह दो सौ दो, अभी अट्ठारह दो सौ इकतीस लगाएँगे और महँगा बीज लेकर के लगाते हैं। कई किसान भाई तो अस्वीकृत गन्ने की किस्में पंजाब से लाकर पी पंचानवे, पी बानवे, पी निन्यानवे और महाराष्ट्र से ला करके ग्यारह जीरो बयासी जैसी वैरायटी, पंद्रह जीरो सत्ताईस, पंद्रह जीरो पच्चीस, ग्यारह जीरो पंद्रह, इस तरीके की गन्ने की वैरायटियों को लगा रहे हैं जो उत्तर प्रदेश में ना तो स्वीकृत हैं और ना चल रही हैं। अगर हम दक्षिण भारत की गन्ना किस्मों की बात करें तो आज तक कोई ऐसी किस्म नहीं है जो उत्तर भारत में अच्छा उत्पादन दे पाई हो। इवन बी एस आई चार सौ चौंतीस, चार सौ पैंतीस, सी एम दो सौ पैंसठ, सात सौ इकहत्तर, कोई ऐसी दक्षिण भारत की किस्म नहीं है जो यहाँ पर गन्ने का उत्पादन अच्छा दे पाई है। तो ऐसी दशा में यह एक ऐसी गन्ने की किस्म है जो उत्तर प्रदेश गन्ना शोध परिषद शाहजहाँपुर से विकसित हुई। इसको शुरुआत में हमने देखा और उस समय इतना अच्छा ये रिजल्ट नहीं दे रही थी जितने अच्छे परिणाम इस वैरायटी के इस समय हैं। किसान भाइयों से मेरी सलाह है कि जो नई नई वैरायटियाँ किसान भाई ढूंढ रहे हैं, सत्रह दो सौ इकतीस है, सोलह दो सौ दो है, अट्ठारह दो सौ इकतीस है और पंद्रह चार सौ छाछठ है, और भी कोई उनको वैरायटी मिलती है उसको भी लेकर के आते हैं। उन सब में अगर आप देखेंगे तो ये वैरायटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बेहतर है। इस वैरायटी की खास बात क्या है, अर्ली वैरायटी है, चाहे आप जल्दी बो दें चाहे इसको विलंब से बोएं, ग्रोथ इस वैरायटी की अच्छी होती है। लॉजिंग टेंडेंसी है, लेकिन यूरिया का प्रयोग अगर आप कम करते हैं तो लॉजिंग यानी गन्ना गिरता नहीं है। पेंडी इस वैरायटी की बहुत अच्छी है। अगोला अच्छा है, चारे के लिए हमेशा यूज कर सकते हैं। दो सौ अड़तीस में अगोला अच्छा नहीं होता था और गन्ना लगभग सूख सा जाता था, लेकिन इस वैरायटी का जो अगोला है वह खासतौर से पश्चिम उत्तर प्रदेश में जहाँ चारे की आवश्यकता रहती है, ये वैरायटी उसके लिए भी कारगर है।
अगर हम इस वैरायटी की बोने की बात करें तो ये जो किसान हमारे खड़े हैं, जिनका बहुत अच्छा गन्ना है, छप्पन इंच की दूरी यानी आप मोटे तौर पे मान सकते हैं साढ़े चार फीट से थोड़ी ज़्यादा दूरी अगर आप रखते हैं तो कुबोटा ट्रैक्टर या कोई भी मैसी का ट्रैक्टर कोई भी ट्रैक्टर, सोनालिका, इस तरीके के ट्रैक्टर से इंटरकल्चर ऑपरेशन यानी मिट्टी चढ़ाने का काम, खरपतवार निकालने का काम आप कर सकते हैं। खेती की लागत को भी काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं, क्योंकि इस वैरायटी में टिल्टिंग उतनी ही होती है जितनी लगभग आवश्यकता रहती है, ज़्यादा टिल्टिंग नहीं होती, गन्ना सीधा बढ़ता है और अंतः फसल इस गन्ने की किस्म में बहुत आसानी से शुरुआत में ली जा सकती हैं, क्योंकि शुरुआत में बहुत तेज़ी से बढ़वार इस गन्ना किस्म की नहीं होती है। जो किसान भाई हमारे हैं यहाँ पर, इन्होंने सरसों लगाया और एक बीघे में डेढ़ कुंटल यानी करीब नौ कुंटल प्रति एकड़ की दर से सरसों भी लिया है और गन्ने की कंडीशन बहुत अच्छी है, यानी सरसों लगाने के बाद भी गन्ने की ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है। बहुत सारी ऐसी वैरायटी हैं कि अगर सरसों उसमें लगा दो तो बाद में गन्ने की उपज अच्छी नहीं मिल पाती है। कोसा तुरा दो सौ पैंतीस एक ऐसी गन्ना किस्म है जिसकी पेड़ी भी किसान भाइयों के खेत में काफ़ी अच्छा उत्पादन दे रही है। इस वैरायटी की अगर कल्टीवेशन हम कस्टमाइज़ करें कि क्या आवश्यकता है, एक तो इसमें ये ज़रूरी है कि हमेशा इस वैरायटी को ट्रेंच विधि से बोएँ। बहुत नज़दीक लगाते हैं तो गन्ने पतले हो जाते हैं और ख़राब होने लगते हैं, गिरने लगते हैं। ट्रेंच विधि से जब गन्ना आप लगाते हैं, गहराई में लगाते हैं, 25 सेंटीमीटर 20 सेंटीमीटर गहरा लगाते हैं तो गन्ना गिरता नहीं, चूँकि अर्ली वैरायटी ही सॉफ्ट गन्ने की किस्म है, इसके गिरने की संभावना रहती है, तो हमेशा ट्रेंच में लगाएं। और जैसा कि मैंने बताया, दूरी साढ़े चार फीट की कम से कम रखें, न्यूट्रिशन बैलेंस दें तो वैरायटी नहीं गिरेगी। आपके लिए बहुत अच्छी वैरायटी है। धन्यवाद, जय हिंद।